राजिपा लेनेन बोहरा ने की ग्रेमंद्री राजनाद सिंग से मुलाकात राजे में सुरक्षा एवं कानुन विवस्था की स्थिती की दी जानकारी सेना ध्यक्ष जनरल विपिन रावित ने की उचिसतर ये बैठे कुलगाम बैठ हमले से उत्पन सिती का लिया जैजा सुरक्षा के कारण रध किया गया अनंतनाग संसदिय उप्चुनाव 25 मई को होना था अनंतनाग में उप्चुनाव आतंकियों ने कुलगाम में आज फिर लूटा बैंक इलाकाई देहाती बैंक से 65,000 लूट कर हुए फरार मुख्यमंत्री महबुबा मुफ्ती ने लिया जन समस्याओं का जैजा अधिकारियों सहीद पबलिक दर्बार में सुनी जन शिकायते शहीद परमजीत सिंग और प्रेम सागर को दी गई अंतिम विदाई वाइट होर्स कोप्स मुख्याले में दी गई अंतिम सलामी पुंच में गुंजी पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक करने की मांग सेनब पर बैठ हमले के विरोध में युवाओं ने किया प्रदर्शन कॉन्ट्रेक्च्छल लेक्च्टर का सरकार के हिलाब विरोध जारी सतर दिन के प्रदर्शन के बाद भी नहीं मिली रहत पुंच हमले के विरोध में 35 पार्टी उत्री सडकों पर सरकार से की पाकिस्तान को मूँ तोड जवाब देने की अपील डोगरा फ्रंट ने की पाक के खिलाब ठोस कदम उठाने की मांग पाकिस्तान को सबक सिखाने के लिए ठोस नीती बनाने पर दियाबल जमू में आज भी जारी रहा पीडीडी के अस्थाई कर्मियों का प्रदर्शन 156 दिन बाद भी सरकार मांगे मानने को तयार नहीं NPSU ने की सेना पर हुए बैठ हमले की निंदा पाकिसान के खिलाब कड़ी नीती अपनाने की की मांग अमनाथ यात्रियों के घर्ती संक्या पर विएच पी ने जताई चिंता यात्रा को सुचारू रूप से संचालित करने का किया आग रहे बोईस हैसकेंडरी स्कूल उधमपूर में आयोजित टीचर ट्रेनिंग कैम टीचर्स को दिये जा रहे टीचिंग के बहतर गुर टैंक ट्राइवर एमम क्लीनर्स ने वनाया वाश्रिक दिवस सबसब पर गुरुवानी का किया गया पाथ पांच दिन बंद रहने के बाद मुगल रोड पर यातेयाथ हुआ बहाल हिम्सकलन के चलते प्रशासन ने बंद किया था रोड जमू सिविल सोसाइटी फोरम की बैटर का योजित घाटी की स्थिती पर किया विचार विमर्श बंड टोल प्लाजा नक्रोटा पर दबंगों की दहशत टोल मांगने पर टोल करमचारियों से की मार पीट बिज़्णी की तारें टकराने से गेहूं की फसल हुई राग किसानों ने दमकल विभाग की गाडियां समय पर न पहुँचने पर लगाया आप रोग हाइस केंडरी स्कूल शोपियां के चात्रों ने किया प्रदर्शन गिरिफतार चात्रों को रिहा करने की कर रहे मांग सांबा के अमटाली गाउं में मनाय गया मजदूर दिवस मजदूरों ने अपनी विबन समस्याओं पर की चर्चा पूर्शनिकों ने कठुआ में किया प्रदर्शन सरकार से पाक को मूतोर जवाब देने की की अपील रेन्बो इंटरनेशन स्कूल में तीन दिवसी जगरुकता कारिकरम आयोजित कारिकरम में चात्रों को सिखाय जा रहे आपाच सिती से निपटने के गुर्व बकाया भुकतान को लेकर ठेकेदारों ने जताया रोज दोरू में ठेकेदारों ने किया अपनी मांगी उजागर ट्रैफिक नीमों की धज़ियां उड़ा रहे सांबा के मिनी बस चालक ओवरलोडिंग कर दे रहे हाथसों को नियोता ब्यसेफ ने कहा बैठ हमला सुन योजित शडियंत्र ब्यसेफ और सेना बरत रही पूरी स्तरकता भाजपाने की अलगाबादियों के दोहरे रवये की कड़ी आलोचना आतंकी इंसा में मासुमों की मोत पर चुपी साधने पर साधा निशाना सेना ने आयोजित किया गवर्मिट हाई स्कूल संकारी में जागरुकता शिवर से नहधिकारें ने छात्रों को दी स्वास्ते संबंदी जानकारी विधायक ने लिया सोपोर और संग्रामा की समस्याओं का ज्राइजा बाड प्रभावितों के पक्ष में रहात राशी जारी करने के दिये निर्देश राजोरी में जागरुकता शिवर में लिया बच्चों ने हिस्सा शिवर में सेना ने छात्रों को दी नशे से दूर रहने की नसीहत और आई अब नज़र डालते हैं मौसम के हाल पर दिन्भर की बड़ी खवरों के साथ रही अपडेट जे की अपडेट हबर दिन्भर रोज राज आठ पचे